Hello friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सीरम वालप्रोइक एसिड टेस्ट क्या होता है, ये टेस्ट कब करवाना चाहिए, सीरम वालप्रोइक एसिड टेस्ट की Normal Range क्या होती है, valproic acid test कैसे होता है, valproic acid test की कीमत क्या होती है, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। Number one, serum valproic acid test क्या होता है? Valproic acid एक anti-epileptic दवा है जो कि मिर्गी पर नियंत्रण पाने के लिए उसकी तीव्रता और उसकी गति को कम करने के लिए दी जाती है। ये उन लोगों को भी दी जाती है जिन्हें bipolar disorder और chronic pain syndrome होता है। Valproic acid test करवाने का सुझाव उन लोगों को भी दिया जाता है जो valproic acid से संबंधित दवाएं ले रहे हैं। इस टेस्ट की मदद से व्यक्ति के खून में valproic acid के लेवल का भी पता लगाया जाता है कि शरीर में इस एसिड की मात्रा पर्याप्त है या नहीं। Number two, serum valproic acid test कब करवाना चाहिए? ये टेस्ट valproic acid के इलाज की शुरुआत में ही किया जाता है और ये टेस्ट दवा की अवधि बदलने के बाद करवाने के लिए कहा जाता है। इलाज के समय नियमित अंतराल पर भी valproic acid test किया जाता है ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि खून में valproic acid के थेराप्यूटिक लेवल समान है या नहीं। यदि किसी व्यक्ति का शरीर valproic acid पर प्रतिक्रिया नहीं दे रहा है तो इस टेस्ट की मदद से ये पता लगाया जाता है कि कहीं दवाओं के प्रभावी ना होने का कारण उनकी कम मात्रा तो नहीं है। इस टेस्ट की सलाह डॉक्टर तब भी देते हैं जब valproic acid के साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं, जैसे ज़्यादा नींद आना, वजन बार-बार कम ज़्यादा होना, चक्कर आना, कान बजना, सिर दर्द, शरीर के किसी भाग में अत्यधिक कंपन महसूस होना, दस्त, खुदकुशी के ख्याल आना, कब्ज, भूख में बदलाव, बालों का झड़ना, मूड स्विंग होना, धुंधला दिखना, कमर में दर्द, घबराहट होना आदि समस्याओं में भी valproic acid test करवाया जा सकता है। Number three, serum valproic acid test की Normal Range क्या होती है? Serum valproic acid test की Normal Range 50 से 100 माइक्रोग्राम्स पर मिलीलीटर के बीच में होती है। हर लैब की रेफरेंस रेंज अलग-अलग हो सकती है, इसलिए रिपोर्ट का रिजल्ट जानने के लिए डॉक्टर से संपर्क करें। Number four, serum valproic acid test कैसे होता है? Serum valproic acid test के लिए नॉर्मली ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के वेन से लिया जाता है। अगर आप किसी प्रकार की medicine का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर बताएं और पूरी जानकारी करने के बाद ही ये टेस्ट करवाएं।
Number five, serum valproic acid test का प्राइस क्या होता है? सीरम वाल्प्रोइक एसिड टेस्ट का प्राइस ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ से सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ के बीच में हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया सीरम वाल्प्रोइक एसिड टेस्ट क्या होता है, ये टेस्ट कब करवाना चाहिए, सीरम वाल्प्रोइक एसिड टेस्ट की Normal Range क्या होती है, ये टेस्ट कैसे होता है, इसका प्राइस क्या है। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.